स्मूदी रेस्पी इसके लिए हमने सिर्फ ये अज़ा लिए हैं तीन प्लम एक मैंगो और ये अच्छे से पके हुए होने चाहिए एक कप दूद और दो टेबल स्पून हम लेंगे चीनी के तो सबसे पहले हमने क्या करना है मैंगो के और प्लम के चिलके उतार लेनी है अब मैंने मैंगो और प्लम का चिलका उतार लिया है और इन्हें काट लिया है अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल दरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस त अब हम डालेंगे ब्लेंडर में से तो यह हमारा मैंगो गया और यह प्लम तो अब हम डालेंगे यह हमारा ठंडा फ्रीजर वाला दूद है अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून शूगर तो अब बारी है इसे ब्लेंड करनेंगी तो हमने एक प्लम लिया है और यह लिया है हमने कतर हमारी स्मूदी रैस्पी हो चुकी है दयार जी तो हमारी मज़ेदार और सेहत बख्ष और बच्चों की पसंदीदा प्लम एंड मैंगो स्मूदी रैस्पी इस रेड़ी अगर आप चाहें तो आप इसमें आइस क्यूब्स भी डाल सकते हैं मेरा चूंकर दूद जो था काफी ठंडा था इसलिए मुझे आइस क्यूब्स डालने की जरूरत नहीं है मैंने अपनी स्मूदी को गार्निश कर लिया है तो अब ये बहुत खूब्स रख नजर आ रही है ये बहुत सहत बख्ष है घर में इसे जरू ट्राइ कीजिए और मेरे इस चैनल से जुड़े रही है मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया अल्ला हाफिज स्टे ब्लेस्ट एंड स्टे हैल्द